देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर थ्री में ये कह रहे हैं तुम्हारे पास एक कंटेनर है जिसमें 45 Gulab Jamun है, ठीक है। एक Gulab Jamun का शेप ऐसा है, मतलब कैसा है बच्चों के बीच में सिलेंडर है, इधर भी हेमिस्फेयर है और उधर भी हेमिस्फेयर है, ठीक है, क्लियर है। ये कह रहे हैं एक Gulab Jamun में अबाउट थर्टी परसेंट जो है sugar syrup है, मिठास है उसके अंदर। तो तुमको क्या करना है, you have to find out कितना इसके अंदर 45 Gulab Jamun में कितना sugar syrup होगा, ठीक है। तो वॉल्यूम बेसिकली निकालना है। अब तुम देखो वॉल्यूम के लिए तुम्हें सबसे पहले क्या चाहिए, ये जो हेमिस्फेयर है इधर और उधर बच्चों, तो उसका जो रेडियस है, है ना, डायमीटर गिवन है यहाँ पर, D is given as 2.8, तो मैं डायमीटर निकाल, रेडियस निकाल लूँगी, रेडियस कितना हो जाएगा 1.4 सेंटीमीटर, डायमीटर का आधा हो जाएगा, ठीक। तो ये तो मेरे पास ये आ गया। अब मुझको चाहिए बच-, बच्चों हाइट ऑफ सिलेंडर, जो बीच वाला पोर्शन है वो मुझे टोटल तो 5 है मुझे। अब देखो बच्चों, अगर ये चीज़ 1.4 है तो ऑब्वियसली ये भी 1.4 होगी, है कि नहीं। उसी तरीके से अगर बच्चों ये रेडियस 1.4 है तो ये भी 1.4 होगा इस हेमिस्फेयर का। ये टोटल 5 है, तो मैं हाइट ऑफ सिलेंडर निकाल सकती हूँ। हाइट ऑफ सिलेंडर कितना हो जाएगा, 5 में से ये 1.4 को माइनस करो, ये 1.4 को माइनस करो, तो ये हो जाएगा 5 माइनस टू पॉइंट एट, ये हो जाएगा 2.2 सेंटीमीटर्स, ठीक है, क्लियर है। तो मेरे पास क्या आ गया, हाइट ऑफ सिलेंडर भी आ गई 2.2 भाई। अब तो मेरे पास सब कुछ है, मुझे, मेरे पास सिलेंडर की हाइट है 2.2 सेंटीमीटर। समझ में आ गया ना कैसे करना है। चलो अब इसे वॉल्यूम में पुट करो, वॉल्यूम ऑफ वन Gulab Jamun. सब बच्चों के मुंह में पानी आ रहा होगा ना Gulab Jamun का नाम सुन के, हाँ। चलो एक Gulab Jamun का जो वॉल्यूम है बच्चों वो ये सिलेंडर का वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर प्लस, देखो एक इधर है हेमिस्फेयर, एक उधर है, तो मैं 2 इंटू वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर कर दूं, एक ही बात है ना, ठीक। देखो सिलेंडर का फॉर्मूला क्या होता है वॉल्यूम का, पाई आर स्क्वायर एच, और 2 इंटू इसका क्या होता है हेमिस्फेयर का होता है 2 बाय थ्री पाई आर क्यूब, ठीक है बच्चों। कुछ कॉमन ले सकते हो, हाँ भाई पाई भी ले सकते हैं, आर स्क्वायर भी कॉमन ले सकते हैं। यहाँ बच जाएगा एच, टू टू ज़ा फोर बाय थ्री, पाई तो बाहर चला गया, एक आर आ गया, आर क्यूब है ना, एक आर बाहर है एक आर अंदर है, ठीक, और तो कुछ नहीं है ना। चलो अब है तुम्हारे पास twenty two by seven, R is one point four, तो one point four into one point four, one point four का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे क्या आया तुम्हारे पास, एच कितना है बच्चों 2.2, तो 2.2 प्लस, इसको मैं थोड़ा सा ऐसे कर लूँ, छोटा कर लूँ इसको, two four by three into R, R is again 1.4, ठीक है, क्लियर है, सही। चलो इसको मैं इरेज कर देती हूँ, ऊपर हम लोग जो सॉल्व करेंगे, ठीक है ना।
अब देखो बच्चों, ये कितना हो जाएगा? Twenty two by seven into one point four into one point four, इसका स्क्वायर है ना, ये कितना हो जाएगा बच्चों? Two point two plus four into one point four, four four ज़ार सिक्सटीन, फोर वन ज़ार फोर, फाइव बाय थ्री, ये हो जाएगा five point six divided by three. ठीक है, क्लियर है, यहाँ तक बात समझ में आ गई। चलो अब ये क्या हो सकता है, ये हटा दो, नीचे ज़ीरो लगा दो, टेन, ठीक। अब सेवन टू ज़ार फोर्टीन, ठीक है, और भी कुछ हो सकता है? नहीं, और तो कुछ नहीं हो सकता है ना। इनको मल्टीप्लाई करो, twenty two into two point eight, ये कितना हो जाएगा? सिक्स पॉइंट वन सिक्स, ठीक। इधर आ जाओ, टू पॉइंट टू प्लस इसको डिवाइड करो तो ये कितना आ जाएगा? One point eight six six six, ठीक है। चलो six point one six, two point two plus मैं इसको क्या ले लूँ, वन पॉइंट एट सेवन ले लूँ, क्योंकि ये तो टर्मिनेट ही नहीं हो रहा है, एंड ही नहीं हो रहा है ना, तो मैंने इसको पॉइंट एट सेवन ले लिया, सिक्स पॉइंट वन सिक्स, ये और ये इसको ऐड करो बच्चों तो this will come out to be four point zero seven, ठीक है। सिक्स पॉइंट वन सिक्स इंटू इसको मल्टीप्लिकेशन करो, ये लोग तुम खुद से करना, ठीक है, टेंथ क्लास में तो भाई इतनी तो मल्टीप्लिकेशन हो जानी चाहिए, ठीक है, कैलकुलेटर मत यूज़ करना, ठीक। Twenty five point zero seven one two, ये बच्चों वॉल्यूम ऑफ वन gulab jamun है। मुझे चाहिए अब वॉल्यूम ऑफ फोर्टी फाइव gulab jamun, मैं क्या करूँगी, इसको फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर दूँ, है कि नहीं। अब मेरे पास ये फोर्टी फाइव gulab Jamun का वॉल्यूम आ जाएगा, ठीक है। तो this will come out to be one one two eight point one five centimetre square, ठीक है। सिंपल इसको तुमने फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया। लेकिन अब तुम्हें बच्चों इसमें जितना sugar syrup है उसका वॉल्यूम चाहिए, तो मुझे पता है कि sugar syrup जो है वो थर्टी परसेंट ऑफ वॉल्यूम होता है, ठीक है, जो भी उसका वॉल्यूम है उसका तीस परसेंट sugar syrup है। तो वॉल्यूम ऑफ sugar syrup इसमें कितना हो जाएगा, इसका भी थर्टी परसेंट है कि नहीं, thirty percent of volume of forty five gulab jamun है कि नहीं। ये हो जाएगा थर्टी अपॉन हंड्रेड, और पैंतालीस gulab Jamun का वॉल्यूम कितना है, one one two eight point one five, sorry ये क्यूब आएगा, है ना। चलो करो ज़रा सा मल्टीप्लाई, थ्री से इसको करो, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, ठीक है, थ्री वन ज़ा थ्री, वन इधर आएगा फोर, फिर ये आ जाएगा एट थ्री थ्री, डेसिमल कहाँ जाएगा तुम्हारा, डेसिमल आ जाएगा तुम्हारे पास फोर, एक और आएगा यहाँ पर, है ना, रुको करो three five ज़ार फिफ्टीन, थ्री वन ज़ार थ्री फोर, थ्री एट ज़ार ट्वेंटी फोर, थ्री टू ज़ार सिक्स सेवन एट, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री वन ज़ार थ्री, ठीक है। ये ज़ीरो से ज़ीरो गया, एक ये डेसिमल, ये एक्स्ट्रा है तो एक दो एक इसकी वजह से तीन के बाद डेसिमल लग जाएगा, ठीक है। आंसर आ गया थ्री थ्री एट पॉइंट फोर, कितना हो जाएगा सेंटीमीटर क्यूब। ये इतना वॉल्यूम ऑफ sugar syrup है, ठीक, क्लियर। अब आ जाओ तुम क्वेश्चन नंबर फोर पे।